नमस्कार, मैं शिवांजलि और आप देख रहे हैं The Fullvolume. आज की इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में हम काम और सफलता के पीछे भाग रहे हैं। हम रेस के एक ऐसे घोड़े बन गए हैं जिसे सामने सिर्फ लक्ष्य दिखाई दे रहा है और जिसे जीत हासिल करनी है। कहीं ना कहीं हमें वो सफलता तो मिल जाती है, मगर वो सुकून नहीं मिल पाता जो सफलता का जश्न मना सके। मनुष्य के मन की शांति के लिए ध्यान बहुत ज़रूरी है। यही पहला और आखिरी उपाय है। इसी ध्यान को ध्यान में रखते हुए गुजरात के अहमदाबाद में ज़ेन गार्डन और काइजन एकेडमी का उद्घाटन किया गया। ये दोनों प्रोजेक्ट जापानी आर्किटेक्चर के तर्ज पर बनाए गए हैं और इसमें जापानी संस्कृति की झलक भी दिखाई देती है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आज हम भारत में जापान की सैर करते हैं। गुजरात के अहमदाबाद मैनेजमेंट एसोसिएशन में जापानी ज़ेन गार्डन और काइजन एकेडमी का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। इसे ह्योगो इंटरनेशनल एसोसिएशन द्वारा सपोर्ट किया गया है। अंदर एंटर करते ही सबसे पहले योकोसो बोनसाई दिखता है, जो क्लासिक जापानीज बोनसाई स्टाइल का welcome tray स्वागत के लिए रखा गया है। बोनसाई एक जापानीज शब्द है जिसका अर्थ बौना पौधा होता है। इन बौने पौधों को छोटे बर्तन या फिर ट्रे में उगाया जाता है। ज़ेन गार्डन का जो परिदृश्य है वो रॉक ग्रेवल चिप्स और रेत जैसे मटेरियल से बना है। आप जेन और काइजन को लेकर कंफ्यूज ना हो, हम आपको बताते हैं कि भारत में इसका क्या अर्थ होता है। जेन एक जापानीज शब्द है जिसका अर्थ भारत में ध्यान होता है, जबकि काइजन हमारे इरादों की मजबूती को निरंतर आगे बढ़ाने की हमारी इच्छा शक्ति का प्रतीक है। अब जब ये गार्डन ही जापानीज़ है तो आपको यहाँ पे बहुत सारी जापानी चीज़ें भी देखने को मिल जाएंगी। इस जापानी गार्डन में ताकी वाटरफॉल यानी कि चट्टानों पर बहता पानी का झरना बनाया गया है, जो कि काफ़ी मनमोहक लग रहा है। इसके साथ ही गार्डन में ट्रेडिशनल टोरो भी लगाया गया है, जो कि एक पौराणिक जापानी पत्थर का लालटेन है। जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो हमें जापानी पगोड़ा स्टाइल में विश्व प्रसिद्ध अमरावाड़ी बर्ड फीडर फ्यूजन चबूतरों दिखेगा। ये बर्ड फीडर पक्षियों के भोजन की आपूर्ति को पूरा करने के लिए बनाया गया है। इस गार्डन की हर एक चीज़ काफ़ी खूबसूरत है, जो आपको मंत्रमुग्ध कर देगी और यहाँ आने के लिए मजबूर कर देगी। इस गार्डन की दीवारों को काफ़ी खूबसूरती से सजाया गया है। इसमें थ्री डी आर्ट में मुराल पेंटिंग यानी कि भित्ति चित्र बनाया गया है। जापानी आर्ट से बनाया इस मुराल पेंटिंग में रंगों के साथ काफ़ी कलाकारी के साथ खेला गया है। पहाड़, पक्षी, सूरज, तितली जैसे चीज़ों से इसे सजाया गया है। इसमें जापान का गुलाबी कलर का सबसे फेमस फ्लावर चेरी ब्लॉसम को भी बनाया गया है। यहाँ की अगर इंटीरियर की बात करें तो जापानी आर्किटेक्चर में ट्रेडिशनल स्लाइडिंग दरवाज़ा और गोल खिड़की है, जिसमें भी काफ़ी खूबसूरती से कलाकारी की गई है।
काइजन हॉल की सजावट में प्रकृति का प्रतीक है। किमोनो एक पारंपरिक जापानी परिधान और जापान की राष्ट्रीय पोशाक है। यहाँ कलरफुल स्क्रॉल आर्ट में जापान की किमोनो डिज़ाइन बनाई गई है। इसके बगल में निहोंगा पेंटिंग है, जो कि रेशम पर जापानीज गोल्ड लीफ आर्ट है। यहाँ सुकुबाई बेसिन भी बनाया गया है, जो गार्डन टी समारोह से पहले धार्मिक सफाई के लिए एक वाटर बेसिन है। इसके साथ ही यहाँ पर भव्य बुद्ध की मूर्ति भी स्थापित की गई है। गुजरात में बनाया गया यह जेन गार्डन और काइजन एकेडमी जापान को उसके जीवंत रंग और भव्यता में प्रकट करता है। यह शांति की खोज की एक सुंदर अभिव्यक्ति है। इस गार्डन में प्रवेश द्वार के रूप में तोरी भी बनाया गया है, जो कि एक जापानी शिंटो मंदिर के लिए सिंदूरी गेट है। तोरी की उपस्थिति आमतौर पर शिंटो मंदिर की पहचान करने का सबसे आसान तरीका है। इसके साथ ही यहाँ के अजुमाया, जो कि एक रॉयल गार्डन पवेलियन है, को आवाजी टाइल से सजाया गया है। यहाँ बना जापानीज गार्डन पुल रेड ब्रिज गुजेई का आर्किटेक्चर काफ़ी आकर्षक है। यह ब्रिज मनुष्य की दुनिया और प्रकृति की दुनिया के बीच की यात्रा पर अधिक जोर देता है। इस जेन गार्डन और काइजन एकेडमी का मकसद जापान के कला, संस्कृति और प्राकृतिक छटा को दर्शाना है। यह गुजरात को भारत के मिनी जापान बनाने के मिशन और विजन को दर्शाता है। इसके बन जाने से भारत और जापान के संबंधों में और मजबूती आएगी। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें The Fullvolume. धन्यवाद।